नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, एक बार फिर आज हुए बड़ी अपडेट के साथ लाखों कर्मचारी और पेंशन भोगियों के लिए लेटेस्ट अपडेट लेकर। जी हाँ दोस्तों, जो 18 महीने का पेंडिंग एरियर है, उस पर फैसला आ चुका है। तो दोस्तों, हम आपको इस वीडियो के माध्यम से डिटेल से बताएँगे। जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल पर फ़र्स्ट टाइम विज़िट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ और पेंशनर से संबंधित न्यूज़ आती है, उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँच के। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। 18 महीने के पेंडिंग डीए एरियर पर जो फैसला आएगा, जिससे हमारे कर्मचारी के खाते में दो लाख से अधिक पैसा आएगा। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बताते हैं, केंद्रीय कर्मचारी को जल्द ही अच्छी खबर मिल सकती है। 18 महीने जनवरी 2020 से और जून 2021 तक के बकाया डीए एरियर का इंतज़ार खत्म हो सकता है। पाँच राज्यों के चुनाव के नतीजे के बाद संभावना जताई जा रही है कि मोदी सरकार जल्द ही बहुप्रतीक्षित जो डीए एरियर पर भी फैसला ले सकते हैं। हालाँकि सरकार की तरफ़ से अभी कोई पुष्टि नहीं की गई और ना ही आधिकारिक बयान सामने आया है। अगर डी एरियर क्लियर होता है तो कर्मचारी की सैलरी में ढाई लाख तक का लाभ मिलेगा। दोस्तों, हम जो मीडिया रिपोर्ट है उसके अकॉर्डिंग बताते हैं कि 16 मार्च को मोदी कैबिनेट बैठने वाली है, जिसमें केंद्रीय कर्मचारी को लेकर कई बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। केंद्रीय कर्मचारी के महँगाई भत्ते में तीन फ़ीसदी की बढ़ोतरी की जा सकती है। जो आपका डी ए इकतीस फ़ीसदी है वो चौंतीस परसेंट हो जाएगा और वहीं अठारह महीने के अटके डी ए एरियर का इंतज़ार खत्म हो सकता है। अगर सरकार इस पर विचार कर सकती है डीए और जो एरियर का एक साथ भुगतान भी किया जा सकता है। हालाँकि बीते दिनों सरकार की ओर से जारी किए गए बयान से साफ़ कहा गया है कि अभी इस पर कोई विचार नहीं, लेकिन अब जो सरकारी कर्मचारी हैं उनको उम्मीद है कि पाँच राज्य के चुनाव के नतीजे आने के बाद होली के आसपास सरकार इस पर फैसला ले सकती है। मोदी सरकार केंद्रीय कर्मचारियों के जो डीए का वन टाइम सेटलमेंट कर अकाउंट में करीब 18 महीने के एरियर की भी राशि एक साथ ट्रांसफ़र कर सकती हैं। जेसीएम जो नेशनल काउंसिलिंग ऑफ़ जेसीएम के सचिव शिव गोपाल मिश्रा की माने तो डीओपीटी और वित्त मंत्रालय व्यय विभाग के अधिकारी के साथ जेसीएम की ज्वाइनिंग की एक अहम बैठक हो सकती है। वहीं काउंसिलिंग ने सरकार के सामने मांग रखी है कि डीए बहाल करते वक्त 18 महीने से जो पेंडिंग डीए एरियर का वन टाइम जो सेटलमेंट है वो कर दिया जाएगा। वहीं भारतीय पेंशन भोगी मंच ने भी अपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर इस पूरे मामले में जो हस्तक्षेप पर जल्द ही निर्देश जारी करने की अपील की है। डीए एरियर पर जो आपकी सैलरी का कैलकुलेशन है वो भी हम आपको बताते हैं। केंद्रीय कर्मचारी को डीए एरियर के रूप में एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ रुपये से दो लाख अठारह हज़ार दो सौ रुपये के बीच मिल सकता है।
इसमें दोस्तों जो करीब एक करोड़ कर्मचारी हैं, उनको लाभ दिया जाएगा और 48 लाख कर्मचारी और अड़सठ लाख पेंशनर वो इसमें शामिल होते हैं। अगर कर्मचारी का मूल वेतन अठारह हज़ार रुपये है, उन्हें तीन महीने के हिसाब से बकाया डीए एरियर ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये मिलता है, यानी कि इसमें जो आपका डीए तीन महीने का बनता है तो इसमें दोस्तों वही अन्य भत्ते भी इसमें शामिल हो रहे हैं। सातवां वेतन आयोग के तहत मिनिमम ग्रेड पे पर कर्मचारी को जुलाई से दिसंबर 2020 तक डीए एरियर जो तीन हज़ार दो सौ चालीस रुपये मिलता है। इसमें जो आपका तीन हज़ार दो सौ चालीस रुपये जो अठारह हज़ार रुपये का तीन फ़ीसदी और सिक्स से मल्टीप्लाई करने पर जो आपका बनता है वो तीन हज़ार दो सौ चालीस रुपये मिल सकती है। लेवल वन के कर्मचारी का बकाया बारह हज़ार सैंतीस के बीच में बनता है। जी हाँ दोस्तों, इसमें दोस्तों बताता है कि बारह हज़ार से लेकर सैंतीस हज़ार के बीच में आपका जो बकाया डीए है, जो लेवल वन का है, वो बनेगा। वहीं हम बात करते हैं लेवल चौदह की, तो जो हमारे कर्मचारियों का बकाया डीए एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ से दो लाख अठारह हज़ार दो सौ रुपये के बीच में बनेगा। अगर केंद्रीय कर्मचारी का मूल वेतन छप्पन हज़ार रुपये है, उन्हें तीन महीने का जो बकाया डीए एरियर सैंतीस हज़ार पाँच सौ चौवन रुपये डीए एरियर बनेगा। लेवल वन के कर्मचारी का डीए एरियर ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये से लेकर सैंतीस हज़ार पाँच सौ चौवन रुपये बनेगा। लेवल चौदह की बात करते हैं, according to seven CPC basic pay scale एक लाख तेईस हज़ार सौ रुपये से दो लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ रुपये मिलेगा। दोस्तों ये थी आज की हमारी लेटेस्ट अपडेट। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलेंगे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों आप सभी को हमारी ओर से जय हिंद, जय जवान, जय किसान।